Aqualogica की तीसरी sunscreen इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं, जो कि है Aqualogica Detan plus dewy sunscreen. पिछली वीडियो में मैंने दो sunscreen का रिव्यू किया था, एक थी रेडियंस प्लस ड्यूई sunscreen और एक थी ग्लो प्लस ड्यूई sunscreen. दोनों भी वीडियोस की लिंक आपको ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लेकिन इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Detan plus dewy sunscreen के बारे में। डिटेल में हम इसका रिव्यू करेंगे, कंप्लीट रिव्यू करेंगे, ऑनेस्ट रिव्यू करेंगे। वीडियो खत्म होने तक आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपको इस sunscreen के साथ जाना चाहिए या फिर नहीं। इससे पहले कि हम इस वीडियो में आगे बढ़े, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि एक्वालॉजिका काफ़ी पॉपुलर, काफ़ी ट्रस्टेड ब्रांड है in sunscreen category, in beauty product category. और इसका मतलब ये नहीं है कि मैं स्पॉन्सर्ड वीडियो कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। मुझे एक्वालॉजिका की sunscreen काफ़ी अच्छी लगी, इनके कस्टमर रिव्यूज़, इनके कस्टमर फीडबैक्स काफ़ी अच्छे हैं और अच्छे से इंटरनेट research करने के बाद ही इस एक्वालॉजिका की sunscreen का मैं इस वीडियो में रिव्यू कर रहा हूँ। सो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ये एक्वालॉजिका की Detan plus dewy sunscreen आपको मिलती है S P F fifty plus and P A four time plus values के साथ। जिनको ये नहीं पता कि S P F fifty plus and P A four time plus ये वैल्यूज़ होती क्या हैं, तो इसके ऊपर मैंने डिटेल में डिस्कशन किया है अपनी Aqualogica glow plus dewy sunscreen वाली वीडियो में। लिंक आपको ऊपर आई बटन, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एक्वालॉजिका की Detan plus dewy sunscreen आपको काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट टेक्सचर में मिलती है, जिसकी वजह से अगर आप इसे अपनी स्किन पर अप्लाई करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट फील होता है और इसी की वजह से sunscreen आपकी स्किन में ईजिली एब्जॉर्ब हो जाती है। और तो और इसके अलावा इस sunscreen को अगर आप अपने फेस पर अप्लाई करते हैं तो बिल्कुल भी वाइट कास्ट फॉर्मेशन जैसी प्रॉब्लम नहीं होती है, जो कि ज़्यादातर बाकी ब्रांड्स की sunscreen में देखने को मिलता है, लेकिन इस sunscreen में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। साथ ही साथ ये sunscreen नॉन स्टिकी है, फ्रेग्रेंस फ्री है, कलर फ्री है और सभी स्किन टाइप्स के लिए सुटेबल है, फिर चाहे वो नॉर्मल स्किन हो, ड्राई स्किन हो, ऑयली स्किन हो या फिर सेंसिटिव स्किन हो। इस sunscreen को अपनी स्किन पर अप्लाई करने पर आपको कई सारे बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक तो ये sunscreen आपको यूवीए और यूवीबी जैसी दो हार्मफुल यूवी रेज से बचाती है, ब्लू लाइट डैमेज से बचाती है, सन डैमेज से बचाती है, सन टैनिंग से बचाती है, अनइवन स्किन टोन को इवन करती है और एजिंग को रोकती है। सो, ये सारे बेनिफिट्स आपको देखने को मिलते हैं इस sunscreen में। इन एक्वालॉजिका की sunscreen की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि ये 100% वीगन है, जो कि पेटा के द्वारा अप्रूव्ड है। और तो और ये एक्वालॉजिका की sunscreen आपको 100% लैब टेस्टेड रिपोर्ट के साथ मिलती हैं, जिनमें इस sunscreen की एस पी एफ वैल्यू और पी ए वैल्यू मेंशन की गई हैं, जिन्हें आप एक प्रूफ की तरह देख सकते हैं। और तो और इस sunscreen को नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करके बनाया गया है, जैसे कि इस sunscreen को बनाने में cherry tomato, hyaluronic acid, zinc oxide, titanium dioxide, aloe vera leaf juice, blueberry fruit extract, grape fruit extract, date palm extract और सनफ्लावर सीड एक्सट्रैक्ट, इन सभी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का यूज़ किया गया है।
डेट पाम एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है खजूर। सो, ऐसे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का यूज करके इस एक्वालॉजिका की D ten plus dewy sunscreen को बनाया गया है। और तो और इस sunscreen में आपको कोई भी पैराबेन, मिनरल ऑयल और सल्फेट, ये सभी चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलती हैं, जिसकी वजह से इस sunscreen को यूज़ करना 100% सेफ है और इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है। इस sunscreen में मौजूद इंग्रेडिएंट्स का क्या रोल है, आइए हम बारीकी से समझते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें चेरी टोमेटो की, तो चेरी टोमेटो को लाइकोपिन नामक सब्सटेंस का अच्छा स्रोत माना जाता है। साथ ही साथ चेरी टोमेटो हमारी स्किन से टैनिंग को रिमूव करते हैं, हमारी स्किन को ब्राइट बनाते हैं और तो और हमारी स्किन को दोबारा से जवान बनाते हैं। दूसरा मेन इंग्रेडिएंट इसमें यूज किया गया है हाइलोरोनिक एसिड। हाइलोरोनिक एसिड काफी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट माना जाता है किसी भी ब्यूटी प्रोडक्ट में। हाइलोरोनिक एसिड का सबसे बड़ा काम होता है हमारी स्किन को लंबे समय तक हाइड्रेट रखना, स्किन में मॉइस्चर को बनाए रखना और हमारी स्किन सेल्स में पानी को बनाए रखना। तीसरा इसमें इंग्रेडिएंट यूज किया गया है जिंक ऑक्साइड, जो हमें ड्राइनेस से बचाता है और हमारी एजिंग के साइंस को पॉज करता है। चौथा इसमें इंग्रेडिएंट यूज किया गया है नियासिनामाइड। नियासिनामाइड को विटामिन बी थ्री भी कहा जाता है, जिसका सबसे बड़ा काम होता है एनलार्ज्ड पोर्स को मिनिमाइज करना, अनइवन स्किन टोन को इवन करना, उसके बाद dark spot, fine lines, wrinkles को रिड्यूस करना। पांचवा इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट इसमें यूज किया गया है टिटेनियम डाइऑक्साइड, जिसे यूवी फिल्टरिंग इंग्रेडिएंट भी कहा जाता है, जिसका सबसे बड़ा काम होता है हमारी स्किन में यूवी रेस को एब्जॉर्ब होने से बचाना, जिससे कि हमारी स्किन सन डैमेज और सनबर्न से प्रोटेक्ट होती है। सो, ये पांच इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स इस D ten plus dewy sunscreen में यूज किए गए हैं। इसके अलावा तो मैंने आपको बता ही दिया है कि बाकी इंग्रेडिएंट्स इसमें क्या-क्या यूज किए गए हैं। सो, अ, उन इंग्रेडिएंट्स के भी कई सारे बेनिफिट्स हैं जिन्हें आप इंटरनेट पर रिसर्च कर सकते हैं। इस वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं बनाना चाहता, इसलिए मैं उन इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात नहीं करूंगा। सो, अगर हम बात करें इसके प्राइस की, तो ये एक्वालॉजिका की D ten plus dewy sunscreen आपको चार सौ रुपये के आसपास मिलती है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे 50 ग्राम्स का पैक आपको इसका चार सौ रुपये के आसपास मिलता है। वैसे ये sunscreen आपको अमेजॉन, फ्लिपकार्ट इन दोनों भी वेबसाइट्स पर मिल जाएगी, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसे एक्वालॉजिका की ऑफिशियल साइट से ही परचेस करें, क्योंकि इसकी ऑफिशियल साइट से परचेस करने पर आपको इस sunscreen पर डिस्काउंट मिलता है। आपको एक तो प्रीपेड ऑर्डर पर डिस्काउंट मिलता है और अलग से अगर आप कूपन कोड यूज करते हैं ग्रैब फिफ्टीन तो आपको अलग से डिस्काउंट मिलेगा। कूपन कोड और इसकी बेस्ट बाइंग लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लिंक पर जाकर आप इस एक्वालॉजिका की D ten plus dewy sunscreen को परचेस कर सकते हैं। रही बात कि इसे कैसे यूज करना है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप इस sunscreen को हर छः घंटे के बाद अपनी स्किन पर अप्लाई करें। दिन में हर छः घंटे के बाद इस sunscreen को आप अपनी स्किन पर अप्लाई करें और अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो बाहर जाने से आधा घंटा पहले इस sunscreen को अपनी स्किन पर अप्लाई करके ही घर से बाहर निकलें। सो इस तरह से आप इस sunscreen को यूज़ कर सकते हैं। So thanks for watching this video.